Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे L and T Larsen and Toubro limited के एनालिसिस करेंगे एंड इस वीडियो में देखेंगे नेक्स्ट वीक में प्लस जब मंडे को मार्केट ओपन होगा तो किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। अगर आपको याद होगा लास्ट डे हम लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक है, कि एक बहुत ही अच्छा हम लोग को यहाँ पे रिवर्सल पैटर्न देखने को मिला है। अब इस रिवर्सल पैटर्न में हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे ये इस चैनल पैटर्न में यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक इस चैनल पैटर्न में बहुत दिनों से ट्रेड कर रहा है और अगर ये बड़ा नेगेटिव कैंडल बना है तो अगर यहाँ पे एक रिवर्सल कैंडल बनता है तो हो सकता है ये फिर से चैनल पैटर्न कहीं ना कहीं थर्टी सेवन हंड्रेड फिफ्टी तक एक कंटिन्यू करे। अब इतना बड़ा एक रिवर्सल बनाने के बाद, जो कि एक वीक से लगातार यहाँ पे ज़्यादा से ही नीचे की ओर गिर रहा था, वन वे डायरेक्शनल मोमेंटम कर रहा था, ठीक है, यहाँ पे इसका कहीं ना कहीं प्राइस एक्शन पैटर्न चेंज होता है और अभी एक परफेक्ट इनसाइड कैंडल बना के रखा है। अगर आपको याद होगा हम लोगों ने यहाँ पे ये चीज़ डिस्कस की थी कि ये जिस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे जब ऊपर की ओर से ये जब नीचे की ओर आ रहा था तो यहाँ पे इसने हॉल्ट लिया, यहाँ पे हॉल्ट लिया, मतलब बाइंग होने की कोशिश की। उसके बाद ये क्या किया, ब्रेक कर दिया। इसीलिए यहाँ पे जब ऊपर की ओर ये जाएगा शेयर तो ये पॉइंट एक रिवर्सल, एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। सेम यहाँ पे आज हुआ, दो रीज़न थे इसके पीछे। एक तो यहाँ पे वन वे डायरेक्शनल मोमेंटम बहुत ज़्यादा हो गया था, प्लस एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था। तब यहाँ पे इनसाइड कैंडल बना है परफेक्ट। तो यहाँ पे अभी हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं, फिर हम लोग यहाँ पे आते हैं और फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे। वीकली टाइम फ्रेम पे अगर आप इसको देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम पे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि यार ये साइड तो, ये शेयर तो एक साइडवेज टाइप मोमेंटम में हम लोग को नज़र आ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये ऊपर की ओर अपने आप को होल्ड करके रखा है और बीच में कहीं ना कहीं होल्ड करके रखा है। यहाँ पे दो चीज़ें आप नोटिस करिएगा। एक तो जब भी इन पॉइंट्स के आसपास आता है तो यहाँ से बाइंग हो जाती है, ठीक है, और इन पॉइंट से सेलिंग हो जाती है। तो यहाँ पे आप दो चीज़ें ये कर सकते हैं कि ये ठीक है, यहाँ से इस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न बनाने की कोशिश किया है, लेकिन ये लास्ट वीक में एक अच्छा मोमेंटम बना, बना है। लेकिन जिस तरीके से इतना बड़ा नेगेटिव कैंडल अगर यहाँ पे बना था, यहाँ पे भी नेगेटिव कैंडल वन, एक नेगेटिव कैंडल बनता है तो इसको रिवर्स करने में कितने ढेर सारे ग्रीन कैंडल बनते हैं, ठीक है। फिर से एक नेगेटिव कैंडल बना, जितना भी मोमेंटम था उसको एक वीक में ही कहीं ना कहीं यहाँ पे लूज कर दिया। तो अगर किसी भी वजह से, ठीक है, किसी भी समय थर्टी फाइव हंड्रेड का यहाँ पे ब्रेकडाउन हो रहा होगा, कितना थर्टी फाइव हंड्रेड का अगर ब्रेकडाउन हम लोग को देखने को मिलता है तो हम लोग क्या देखेंगे कि यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा से फॉल हो रहा है और सबसे पहले थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी थ्री के आसपास एंड उसके बाद कहीं ना कहीं ये थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास आके होल्ड लेगा। इसके पीछे जो रीज़न मैंने आपको बताया, ठीक है, तो इसके पीछे दूसरा रीज़न ये ये इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा इसने टाइम स्पेंड किया है। लगभग लगभग जून से ही इसके अंदर ये प्राइस एक्शन पैटर्न बना रहा है और हर बार जो नेगेटिव कैंडल है वो थोड़े बड़े बन जाते हैं, मतलब कहीं ना कहीं बीरिशनेस है, साइडवेज तो है लेकिन उसके साथ थोड़ी बीरिशनेस की जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा नज़र आ रही है। तो ऐसे सिचुएशन में ये जो बाइंग कैंडल आज हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये अगर लूज़ करते हैं बायर्स, ये इसका असल कहीं ना कहीं पे हिट होता है, इंपॉर्टेंट लेवल 3500 हिट होता है, तो इसका हम लोग को वन इस टू वन नीचे देखने को, मतलब यहाँ से 3300 का लेवल है, लेकिन एटलीस्ट सबसे पहले 3400, क्योंकि इस पॉइंट से 3400 से बाइंग हुआ है। अगर आप देखेंगे तो 3400 इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, वैसे भी 100 पॉइंट्स का यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल है, उसके बाद 3300। तो इस तरीके से हम इसको सोच सकते हैं, लेकिन सबसे पहले 3500 जो सपोर्ट है वो ब्रेकडाउन होना चाहिए। अब जिस तरीके से कैंडल बना है, अगर ये निगेटिव कैंडल है, ये यहाँ पे कैंडल बना है, अगर ये दूसरा कैंडल यहाँ पे बनना स्टार्ट होता है और कहीं ना कहीं 3700 के आसपास जाता है, तो अगेन हम लोग को यहाँ पे एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा और वो चीज़ हम लोग को वन डे टाइम फ्रेम पे अच्छे से क्लियर पता चलेगी। वन डे टाइम फ्रेम पे आते हैं, यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन नज़र आ रही होगी, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन है। यहाँ पे थोड़ा सा इसको मैं बॉडी टच कर देता हूँ इसका, ओके। हमारे पास यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है। अब ये ट्रेंड लाइन से काफ़ी दूर ट्रेड कर रहा है, आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ से अगर हम लोग एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करें तो यहाँ पे एक इस तरीके से ट्रेंड लाइन आता है। अब हमारे पास क्या है, हमारे पास दो पॉइंट है। एक तो यहाँ पे रिवर्सल का एक बहुत ही अच्छा ग्रीन कैंडल बन रखा है। अगर इसका हाई ब्रेक करता है तो सबसे पहले ये कैंडल का जो हाई है यहाँ पे जाके टच करेगा। तो इस कैंडल का हाई अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे तो इस कैंडल का हाई है 3868, अभी 3868, और अगर ये 3641 का ब्रेकआउट करता है तो 3670 या 68 70 के आसपास जाके टच करेगा। और एक दिन हॉल्ट किया तो हो सकता है इसका ब्रेकआउट देके थोड़ा सा ऊपर की ओर जाए एंड बाद में थोड़ा ऊपर जाने के बाद फिर से इसी लेवल के आसपास आए, क्योंकि ऊपर भी ट्रेंड लाइन है, यहाँ से भी रेजिस्टेंस मिलने वाला है। तो इस तरीके से ही जाएगा और इन लेवल्स के आसपास 3700 के आसपास से कहीं ना कहीं इसको रेजिस्टेंस मिलेगा। अगेन नीचे आएगा, हो सकता है इस ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करे, हो सकता है इस रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करे एंड उसके बाद जब ब्रेकआउट देगा तो ये वाला जब ब्रेकआउट मिलेगा, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट, ये सस्टेनेबल होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे मशक्कत करके बहुत ज़्यादा ये बायर सेलर्स में फाइट होने के बाद ये ब्रेकआउट मिलेगा, प्राइस एक्शन पैटर्न बनेगा। तो ये जो यहाँ पे रेंज होगा इसका थोड़ा ऊपर प्लानिंग कर सकते हैं, लगभग लगभग 3850, 3900 वाली फिर हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं। अगर उसके पहले ही किसी भी ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन मिलता है, अगेन इसी जोन में आ जाता है, तो हम लोग अभी कुछ प्लान नहीं करेंगे, बस इसको एक्सटेंड करके रखेंगे, क्योंकि हम लोग को क्लियरली नज़र आ रहा है कि यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे इस तरीके से है, तो कहीं ना कहीं बाइंग और सेलिंग में सेलिंग बाइंग कम होते जा रही है, सेलिंग फ्लैट होते जा रहा है, तो जब इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन मिलेगा तब हम लोग कुछ प्लान कर पाएंगे, ठीक है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे अगेन चलते हैं। अभी 15 मिनट टाइम फ्रेम पे अगर आप इसको देखेंगे तो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे हम लोग ये स्विंग हाई ब्रेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे इस तरीके से सेलिंग आया है तो 3640 का ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है, तो हम लोग यहाँ पे ऊपर की ओर जो टारगेट प्लान कर सकते हैं 3668। इसलिए बोल रहा हूँ मैं क्योंकि अगर आप इसको देखेंगे तो टेक्निकली यहाँ से सेलिंग आके ज़्यादा नीचे गया है, तो जब इस पॉइंट पे ये ऊपर की ओर जाएगा तो अगेन सेलिंग देखने को मिलेगा, मतलब हॉल्ट देखने को मिलेगा 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। एंड जब इसका ब्रेकआउट होगा तो 3687 यहाँ से थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग था तो ये वाला गैप फिर फिल करने की कोशिश करेगा। नीचे की ओर देखते हैं तो नीचे की ओर आज वाला जो स्विंग है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, तो इसीलिए 3600 का ब्रेकडाउन होता है तो ये कहीं ना कहीं अपने आप को 3575 तक का एक इंपॉर्टेंट लेवल दिखा सकता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.